जगा जगा नमास के बारे में कहते हैं और कुछों लोग पीरों से बैच भी होते हैं बहुत पीर हैं इस दौर में भी पीर बहुत हैं और पहले भी पीर थे पहले के पीरों में और आज इस दोर के पीरों में बहुत फ़र्क है आज के मुरीदों में और पहले HIS मुरीदों में बहुत फर्क है बैत होना हुक्म रब ने दिया बैत होने का और इस वक्त तमाम मुमिन और मुसल्मान अल्ला का शुक्र अदा करें कि हद्रत जैनुलाबदीन अस्सालाद स्सालाम से अल्ला ने यह बैत का सिलसला काइम किया अगर हद्रत जैनुलाबदीन अगर साहदत नौस परमा लेते तो हम और आप कुछ नहीं मिलता इमान वाले नहीं रहते यह बैत का सिलसला हम तक नहीं फोचता अहल शैदात का भी सिलसला वही तक मेहदू रह जाता है इसलिए हमें सब से जादा एहल बैत का शुक्र अदा करना चाहिए हज़र जैनुलाबदीन अस्सालाब सलाम का शुक्र अदा करना चाहिए हमें बारा इमामों का शुक्र अदा करना चाहिए जिन्हों ने हमें इस सिलस्रे काइम और रखा और हमें राष्टा बताया लेहादा जब पीर से कोई बावस्ता हो जाए तो पीर से आई है कि अपने मुरीद को जब बावस्ता हो गया और जब उसने प्याला पी लिया पीर का तो सब से पहले वो पीर अपने मुरीद को दर्स दे ताकीद करें हुक मुझे कि अपने माबाप की सेवा करना माबाप को ख्यार लखना खुझ से पहले माबाप को खिलाना माबाप का अदब हैत्राम करना माबाप के वालिर वालिदें के आवाज से उची आवाज ना जाए माबाप के दिल किसी कीमत पर ना दुखे कर्जदन तरीके से अपने पीर को हुक्म दे अपने मुरीद को हुक्म दे, पीर का काम है, अपने मुरीद को हुक्म दे, कि माबाप का ख्याल लटना, कानून बताए, अगर माबाप नराज हैं, तो न ये बैट काम आएगी, ना नमास काम आएगी, ना जकात काम आएगी, ना रोजा काम आएगा, ना हज काम आएगा, कु यह खौनून का तमाम चाहे खौनून का उपने मुज़ीदों को यह दर्स जैने चाहिए खौनून का बताना चाहिए ताकि मैदान हर्ष जब हो तो पीरों से पूचा जाएगा कि तुम ने ये पैगाम कहां तक पहुचाया ये कानून किसकी को बताया जब ये कानून समझ लेंगे इसका खौप पैदा हो जाएगा तो मुझे यकीन है कि वो मुरीद अपने माबाप की अवास से मुची आवाज नहीं देगा अपने माबाप का ख्याद लखेगा अगर नमाज पढ़ेगा तो माबाप का ख्याद लखेगा नमाज पढ़ेगा तो नमाज खुबूल होगी हच्च करने जाएगा माबाप की दौाओं से हच्च खुबूल होगा कोई भी काम अगर करेगा तो माबाप की दुआ से पूरा होगा माबाप राजी है तो अल्लह राजी है एल बैत राजी है नभी राजी है इसलिए एक जब जहाद का हुक्म हुआ एरान हो गया कि जहाद के लिए तयार हो जाओ तो एक लड़का था जवान वो फोड़ी नभी के पास आया और कहा या सुलिए लाज मैं आपके साथ चलता हूँ जहाद के लिए तयार हूँ आपने फरमाया तुम्हाई घर में कौन कौन है कि माँ है कैसी तबीत कैसी तबीत है कि माँ की तबीत नासाद है हुक्म दिया कि जाओ जहाद के लिए मत जाओ पहले माँ बाप की सेवा करो माँ की खिद्मत करो माँ का जैबाल करो तो ये मुकाम है जबके जहाद का हुक्म होने का मामला ये है हुक्म होते ही अगर खाना खाता है तो फोरी छोड़ दे वहां फ़री तैयार हो जाएं लेकिन नभी ने फर्माया माबाप की खिद्मत करो तुम मा की खिद्मत करो इसलिए माबाप की खिद्मत करना सुन्नत भी है फर्ज भी है हुक्म नभी ने दिया ला ने हुक्म दिया कि माबाप की खिद्मत करो हमें सारे फर्ज अदा करने के लिए नमाज फर्ज है पढ़ो लेकि माबाप की सेवा भी फर्ज है पढ़ो माबाप की खिद्मत भी सेवा फर्ज है पढ़ो तो हमें सबसे पहले जो फर्ज अल्लह नहीं हमें बताया है सबसे पहला फर्ज है हमारे म बुली चीज को याद दिलाता है इसलिए कहा याद है तो आबाद है अब भूल गया तो बर्बाद है इसलिए मेरे तमाम भाई बहन अगर बैत हो जाए तो माबापका ख्यार लखें ये मेरी सब चुजारी से और ये कानून को दिल पे लिख ले अपने कानून को दिल पे लिख ले ये जो कानून बता जा रहे है ये नभी ने कानून हमें आपको पहुचाया ला ने हुक्म दिया माबाप की सेवा करो ये कानून वो कानून है अगर हमने इस पर अमने किया इसको हमने छोड़ दिया ना हज काम आएगा ना नमास काम आएगी ना रोजा काम आएगा ना जकात काम आएगी कोई भी काम नहीं आगा आपका अमन अगर माबाप नाराज है इसलिए मेरे नौजवानों भाईों बहनों बेटियां मेरी एक बास सुन लो कि ये कानून वो कानून है जिसके लिए नभी ने हुक्म दिया जिसके लिए अल्ला ने हुक्म दिया हद्रति मुष्ण स्राम का बाकिया आपने सुना होगा कि जिस वक्त कोहे तूल पर हद्रति मुष्ण स्राम जब जाय करते थे तो अल्ला से हम कराम हुआ करते थे द्वा सलाम करते